So hello everyone, welcome back to your channel. आज आप सीखने वाले हैं उन candlestick patterns के बारे में जो दो कैंडल्स के साथ फॉर्म होते हैं। इससे पहले वाले एपिसोड में हमने सीखा था उन candlesticks पैटर्न के बारे में जो एक कैंडल से, सिंगल कैंडलस्टिक से फॉर्म हो जाते हैं। आज आप सीखने वाले हैं उन candlestick patterns के बारे में जो एक की जगह दो कैंडल से फॉर्म होते हैं। और इसके बाद भी एक और वीडियो आनी अभी बाकी है, इसी ये सीरीज है तीन एपिसोड्स की, जिसमें हम बात करेंगे थर्ड एपिसोड में उन candlestick patterns के बारे में जो तीन और तीन से ज़्यादा कैंडल्स के साथ फॉर्म होते हैं। तो अभी हमने सिंगल candlestick patterns के बारे में सीख लिया है। अगर आपने एपिसोड वन नहीं देखा है तो मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगा, आप आई बटन पे जो वीडियो आ रही है उसे देखेंगे तो आपके सारे फंडामेंटल्स क्लियर हो जाएंगे जो आपने सिंगल candlestick patterns के बारे में जानने हैं। अब हम शुरू करते हैं उन candlestick patterns के बारे में सीखना जो दो कैंडल से फॉर्म होते हैं। Alright, let's start. तो सबसे पहला यहां पर जो candlestick पैटर्न है जो दो कैंडल से फॉर्म होता है वो है बुलिश एंड bearish kicker. अब जापानीज लोगों ने जो नाम दिए हैं ये यहाँ पे किकर क्यों बोलते हैं, इसे बड़े ध्यान से समझेगा। आपने देखा होगा जब मार्शल आर्ट्स करते हुए ब्रूस ली को देखा होगा, जब वो किक मारता है तो वो हवा में होती है। अभी तो मैं नहीं कर सकता, मेरे पैंट ना फट जाए। <laughs> एनीवेज, सो मैं कहने का मतलब है कि अगर आपने देखा होगा जब किक मारते हैं तो वो हवा में होती है। Let me just draw, I will just show you, क्योंकि आपको कंसेप्ट्स क्लियर होने ज़रूरी हैं और वीडियोस को इंटरेस्टिंग बनाना भी ज़रूरी है। ऑलराइट, सो अगर एक इंसान जब किक मारता है, आपने देखा भी होगा, अब मेरी ड्राइंग भी इतनी अच्छी नहीं है, सो वो किक यहाँ पर नहीं होती, वो किक ऐसे जाती है ऊपर हवा में, राइट। सो यहाँ पर भी कुछ इसी तरीके से एक पैटर्न बन रहा है। वो पैटर्न क्या है मैं आपको अभी बताऊंगा। और bearish kicker जो होता है वो होता है किक नीचे की तरफ, कि भाई जो किक मारी हवा में उड़ते हुए नीचे की तरफ किक मारी, तो जो नीचे किक मारी है वो हो गया बेरिश, वो नीचे की तरफ लेके जा रहा है। सो, अब ये कैंडल्स क्या बता रही हैं? अभी तक हमने सिंगल कैंडल्स की बात करी थी, जब हमने doji के बारे में बात करी, hammer के बारे में बात करी, शूटिंग स्टार के बारे में बात करी, बट यहां पर आप क्या देख रहे हो, यहां पर दो कैंडल्स हैं और दोनों का ही बनना जरूरी है। अब ये कैंडल्स क्या हैं, क्या बताती हैं, अब इनको समझते हैं। पहली कैंडल आपको एक रेड कैंडल दिख रही है, एक बेरिश कैंडल दिख रही है। ओपन हुआ था प्राइस यहां से, क्लोज हुआ यहां पर। अब अगर आप याद करो, अगर मैं सिंगल कैंडल को देख रहा हूं, अभी मैं अगर सिर्फ इसी कैंडल को देखूं तो ये कैसी कैंडल दिख रही है आपको? आपको याद है सिंगल candlestick patterns के अंदर हमने लास्ट कैंडल कौन सी सीखी थी, कौन सा candlestick पैटर्न के ऊपर बात करी थी? राइट, मारूबुजू के बारे में हमने बात करी थी। यहाँ पे इस कैंडल को देखते हो तो मारूबुजू जैसी दिख रही है। अभी जो मारूबुजू दिख रही है ये रेड कलर की कैंडल है। दूसरी जो आप कैंडल देखते हैं, प्राइस हमारा यहां से ओपन हुआ, यहां पर जाके क्लोज हो गया, राइट। सो अगेन आपको एक मारूबुजू कैंडल दिख रही है। अब किकर कैसे हुआ ये मैं आपको बताता हूं कि प्राइस देखिए हुआ क्या, पहले यहां से ओपन हुआ था, एग्जाम्पल के तौर पे सौ रुपए का प्राइस था, वो नीचे गिर गया, अस्सी रुपए पे हो गया। बट अगली कैंडल में अगर आप ध्यान से देखो, मारूबुजू में क्या होता है, जो ओपन प्राइस होता है वही हाई होता है, तो जो हाई था वो भी सौ रुपये ही था, बट अगली कैंडल में जब वो ओपन हुआ तो सीधा एक सौ दस से ओपन हुआ, और जब क्लोज हुआ तो फॉर एग्जांपल एक सौ तीस पर जाके क्लोज हो गया। एग्जांपल लिया मैंने। तो यहां पे आपके सामने एक एग्जांपल है कि यहां से ओपन हुआ, सेलर्स ने बहुत कोशिश करी प्राइस को नीचे लेकर जाने की, वो अस्सी रुपए तक ले भी गए, बट अगली ही कैंडल में वॉल्यूम का भी गेम है। अब यहां पर आप जो अब जितने भी पैटर्न सीखने वाले हैं जो दो कैंडल से बनते हैं, आपको देखना है पहले वाली कैंडल के बाद जो दूसरी कैंडल है उसमें वॉल्यूम ज्यादा होना चाहिए। वो जब आप अपने डीमेट अकाउंट में लॉगिन करेंगे वहां पे आप अपने इंडिकेटर्स अप्लाई करके आप इजीली सारी चीजें देख सकते हैं। इनफैक्ट इंडिकेटर्स के ऊपर भी मैंने आपको ट्रेनिंग्स दी हुई हैं। अगर आपने इंडिकेटर्स के बारे में नहीं जाना है, एम ए सी डी कैसे काम करता है, आर एस आई कैसे काम करता है, सुपर ट्रेंड कैसे काम करता है, इचिमोको क्लाउड सिस्टम कैसे काम करता है, ये सब अब आपको नहीं पता अभी तक, तो आई बटन पे अगेन लिंक है, कंप्लीट आप प्लेलिस्ट देखो जिसमें मैंने technical analysis सिखाई हुई है। You will learn a lot of things. So again अगर आपके पास अभी तक अपना डीमेट अकाउंट ही नहीं है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, जिस पर आप क्लिक करके बहुत ईजिली जो भी लीडिंग ब्रोकर्स हैं सबके मैं लिंक डाल दूंगा, आप किसी पर भी अपना अकाउंट खुलवा लीजिए, जिससे आप ट्रेड भी कर सकते हैं और जितनी चीज़ें हम बात कर रहे हैं इन्हें आप प्रैक्टिकली देख पाएंगे, आप रियल टाइम trading को सीख पाएंगे अगर आपके पास डीमेट अकाउंट होगा। अब आगे बढ़ रहे हैं, तो यहां पर आपने क्या देखा कि हुआ क्या, जो प्राइस है उसने जंप किया, जो हाई था पहले वाली कैंडल का वहां से बढ़कर ओपन हो गया दूसरी कैंडल में, और वॉल्यूम भी आपको ज्यादा बढ़ता हुआ दिखता है। So it means it is a bullish kicker. अब सिमिलरली bearish kicker में क्या होता है इसे समझ लेते हैं। आपको पता है जो ग्रीन कलर की कैंडल होती है उसमें ओपन कहां से प्राइस होता है, नीचे से ओपन होता है। तो बायर्स ने पूरी कोशिश करी, एग्जाम्पल दोबारा मान लेते हैं कि सौ रुपए का प्राइस था, तो बायर्स ने पूरी कोशिश करी, वो एक सौ तीस तक ले गए प्राइस को, बट अगली ही कैंडल जो है वो पहले वाली कैंडल के लो के नीचे ओपन होती है। लो के नीचे आपको गैप डाउन ओपनिंग देखनी है, गैप डाउन ओपनिंग हुई, वेरी नाइस। उसके बाद सेलर्स ने पूरी कोशिश करी नीचे लेके जाने की, एंड एग्जाम्पल के तौर पे वो सत्तर रुपए पे प्राइस को ले गए जो क्लोज हुआ। अब ये क्योंकि मारूबुजू कैंडल है तो यहाँ पर आपको क्या दिख रही है कि जो लो है वही हमारा क्लोजिंग प्राइस भी है, बट जरूरी नहीं कि किकर में शेडो ना बने। वैसे अगर शेडो बनती है और नहीं बनती दोनों में डिफरेंस मैं बता रहा हूं। शेडो ना बने तो आपको एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल मिल रहा है। अगर दोनों ही मारूबुजू कैंडल बन जाती है it is very nice. अगर बाई चांस नहीं भी बनती और थोड़ी बहुत आपको शेडो दिखती है that is also okay, दोनों केसेस में चलेगा। बट मारूबुजू कैंडल मिलती है मतलब आपको एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल मिल रहा है। I hope यहां तक आपको कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। अब जैसे हमने दोनों ही कंसेप्ट को समझा है कि bullish kicker कैसे बनता है, bearish kicker कैसे बनता है, इसमें क्या डिफरेंस है, you have understood this. अब इसे देखते हैं कि चार्ट पे आपको किस तरीके से दिखेगा। अच्छा एक चीज और है, मारूबुजू हमने बात करी थी कि वो एक बड़ी कैंडल ही होनी चाहिए। बुलिश और बेरिश दोनों ही किकर्स के अंदर ये जरूरी नहीं कि वो बड़ी हो, अगर वो छोटी भी है तब भी चलेगा। ऑलराइट, तो अगर वो छोटी है तब भी चलेगा। तो यहाँ पे आपको दिखा कि आपने एक आइडेंटिफाई किया रेड कैंडल को, और उसके बाद गैप अप ओपनिंग होती है। तो हमने बात करी थी कि अगर गैप अप ओपनिंग हो रही है, that is हमारी एक रिक्वायरमेंट थी है कि ये तभी bullish kicker कहलाएगा जब यहाँ पे गैप होगा। तो यहाँ पे गैप है। अब गैप के बाद यहाँ से ओपनिंग हुई एंड बायर्स प्राइस को बहुत ऊपर ले गए, यहाँ पर जाके ये हाई जो बनाया यही क्लोजिंग था, तो ये मारूबुजू कैंडल है। तो यहाँ पर आपको क्या दिखता है कि ये bullish kicker है। इसके बाद क्या हुआ, अब आप कहाँ से एंट्री ले सकते हो? So that's a good question. ये जो आपको ये दो कैंडल्स दिखी है ना, ये जो आपको दो कैंडल्स दिखी हैं, आपको भी कंफर्मेशन का वेट करना है, आपको तीसरी कैंडल भी बनने देना है। जो तीसरी कैंडल है देखो यहाँ पे, यहाँ से ओपन हुई, थोड़ा नीचे ओपन हुई, बट डजेंट मैटर। जब वो क्लोज हुई तो पहले वाली कैंडल के हाई के ऊपर क्लोज होनी चाहिए। ये हाई बनाया था, इसके ऊपर जाके यहाँ पे क्लोज हुई है, इसका मतलब है हमें कंफर्मेशन मिल गया है। अब जब हमें कंफर्मेशन मिल गया, हम यहीं से एंट्री लेंगे, हम इसी क्लोजिंग प्राइस से एंट्री लेंगे, ये हमारा एंट्री लेवल होगा। और हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा जल्दी से बताओ। हमारा स्टॉप लॉस होगा जो पहले वाली कैंडल है उसका लो, वो हमारा स्टॉप लॉस होगा। तो ये हमारा स्टॉप लॉस होगा, हमें एंट्री पॉइंट मिल गया and you have a way to go. Alright, तो ये हमने समझा bullish kicker के बारे में। अब हम बात करते हैं bearish kicker के बारे में। Let's talk about bearish kicker. Alright, मैंने आपको अगर याद हो जो मैंने आपको फंडामेंटल्स बताए थे कि जितने भी bullish candlestick patterns हैं वो आपको चार्ट के बॉटम पे देखेंगे, और जितने भी bearish candlestick patterns हैं वो आपको चार्ट के टॉप पर देखेंगे। ऑलराइट, तो यहाँ पे आपको चार्ट के टॉप पर एक पैटर्न दिख रहा है, वो पैटर्न कौन सा है? bearish kicker. देखो यहाँ पे थोड़ी सी शेडो है, मैंने कहा शेडो हो सकती है, बट अगर शेडो ना हो तो वो और ज्यादा स्ट्रॉन्ग सिग्नल है। दूसरी कैंडल में उतनी बड़ी शेडो नहीं है। ऑलराइट, तो यहाँ पर ये मारूबुजू है, मैंने बताया था मारूबुजू में छोटी सी आपको शेडो दिख सकती है, विक दिख सकती है, that is okay. सो अगर आपने नहीं देखी है पहला वाला एपिसोड तो आप जाके देख सकते हो, आपको समझ आ जाएंगे कंसेप्ट। अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, क्या हमें गैप डाउन ओपनिंग चाहिए थी? The answer is yes, हमें गैप डाउन ओपनिंग चाहिए थी। तो यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग हमें मिल गई है। उसके बाद हमारी दूसरी रिक्वायरमेंट क्या थी, हम कंफर्मेशन का वेट करके ट्रेड करने वाले हैं, that is okay. पहली कैंडल हमारी बुलिश बननी चाहिए थी, दूसरी बेरिश बननी चाहिए थी, ये हमारी रिक्वायरमेंट भी फुलफिल होती है। एंड उसके बाद आपको जब इतना बड़ा गैप डाउन ओपनिंग दिख रही है, आप कंफर्मेशन का वेट करते हो। कंफर्मेशन क्या है, आपको यहां पे दिखा कि जो पहले वाली कैंडल का लो था और इस वाली कैंडल का लो है, ये सेम है। अब ये क्या है ये भी मैं आपको अभी बताऊंगा, ये लो बनना क्या जरूरी है क्या नहीं है, I will just tell you about that. But यहाँ पे देखा हमने लो सेम है, और जो हम वेट करते हैं कंफर्मेशन का वो हमें इस कैंडल में नहीं मिला है। बड़े ध्यान से समझो, ये नहीं मिला है। क्यों नहीं मिला है? क्योंकि हम चाहते हैं लो के नीचे जाके क्लोज हो, वो अगली कैंडल में हुआ है। तो हमारी एंट्री कहां पर होगी? हमारी एंट्री इस पॉइंट पे होगी, यहां पे जहां पे जाके क्लोज हुआ है ये हमारी एंट्री होगी। ओके, और हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, जो वो पहले वाली कैंडल थी इसका हाई हमारा स्टॉप लॉस होगा। तो ये हमारा स्टॉप लॉस हुआ।
और ये हमारा एंट्री हुआ। और उसके बाद भी जो जब तक ट्रेंड रिवर्सल का आपको साइन नहीं दिख रहा तब तक आप वेट कर सकते हो प्रॉफिट का, और उसके बाद जब ट्रेंड रिवर्सल होना शुरू हो जाए you can book your profits, आपको पैसा जो भी आप कमाने वाले हैं वो मिलेगा। सो, ये हमने सीखा bearish kicker के बारे में। I hope आपको चीजें समझ आ रही होंगी। अब हम आगे बढ़ते हैं, let's talk about next candlestick pattern, that is bullish and bearish engulfing pattern. अब ये एंगल्फिंग का मतलब क्या है? एंगल्फ करने का मतलब होता है लिगल जाना। जैसे एक बड़ी मछली छोटी मछली को लिगल जाती है ना, ये कुछ पैटर्न उसी तरीके से जापानीज लोगों ने इसी के ऊपर इसका नाम रखा है। एंगल्फ करने का मतलब होता है लिगल जाना। तो यहां पर आपको क्या दिख रहा है? आपको दिख रहा है एक रेड कलर की कैंडल दिख रही है, एक ग्रीन कलर की कैंडल दिख रही है। पहले मैं बात कर रहा हूं bullish engulfing में, आपके लेफ्ट हैंड साइड पे, मेरे राइट हैंड साइड पे, तो आपको यहां पर दिख रहा है bullish engulfing पैटर्न। अब ये क्या है, यहां पे पहले आपको एक कैंडल दिख रही है रेड कलर की, दूसरी है ग्रीन कलर की, बट आपको दिख रहा है जो ग्रीन कलर की कैंडल है वो बड़ी है पहले वाली कैंडल से। अब इसमें एक चीज ध्यान रखनी होती है, वो क्या होता है कि जो पहले वाली कैंडल है ये ऊपर नीचे हो सकती है। ऊपर नीचे इन the sense कि जो ये आपको दिख रहा है एग्जैक्टली बीचों बीच में है, ये हो सकता है रेड यहां तक हो, मतलब यहां पे जो ये प्राइस क्लोज हुआ है यहीं पे ये ओपन हुआ हो, इससे पहले रेड वाला वहीं से ओपन हुआ। रेड के लिए आपको पता है ओपनिंग ऊपर होती है, यहाँ पे क्लोजिंग ऊपर होती है। सो हो सकता है ओपनिंग और क्लोजिंग सेम हुई हो, ये कैंडल यहां तक की पूरी हो, बट ये जरूरी है इस कंडीशन में कि वो जो ग्रीन बॉडी है उसके अंदर आ जाए। ग्रीन बॉडी के अगर ऊपर होगी then it will not be engulfing, अगर ये ऊपर निकल जाएगी तो engulfing नहीं होगी। एंगल्फिंग के लिए हमारे जो मेन कंडीशन है वो ये है कि जो बॉडी है रेड कैंडल की वो ग्रीन कैंडल के अंदर होनी चाहिए। ऑलराइट, ये हमें समझ आ गया। सिमिलरली बेरिश के अंदर, bearish engulfing में हमारे लिए जो रिक्वायरमेंट है वो क्या है, जो पहले बनेगी ग्रीन कैंडल, दूसरी बनेगी रेड कैंडल, बट जो ग्रीन कैंडल है वो पूरी की पूरी रेड कैंडल के अंदर आ जाए। So that is our main requirement. अगर ये बन रहा है पैटर्न, दूसरा वॉल्यूम का खेल है, वॉल्यूम देखना है, जो अगली जो कैंडल बन रही है, पहली कैंडल के बाद जो दूसरी कैंडल बनेगी उसमें वॉल्यूम बढ़ता हुआ होना चाहिए। So this is a requirement. And now what you see is कि अगर ऐसा पैटर्न बनेगा, अब अगर ये बुलिश है तो कहां पे बनेगा, चार्ट के टॉप पे बनेगा या चार्ट के बॉटम पे बनेगा? You are right, chart के बॉटम पे आपको bullish engulfing पैटर्न बनता हुआ अगर दिखता है तो वहां से ट्रेंड रिवर्स हो सकता है, वहां से प्राइस ऊपर जा सकता है। तो ये आपको बता रहा है bullish engulfing. और bearish engulfing कहां पे, जो हमारे bearish candlestick पैटर्न होते हैं कहां पे बनते हैं, चार्ट के बॉटम पे या चार्ट के टॉप पे? चार्ट के टॉप पे, you are right. सो जब चार्ट के टॉप पे आपने बनता हुआ देखा bearish engulfing पैटर्न, उसके बाद क्या होगा, प्राइस जाएगा नीचे। सो, अब इसे हम रियलिटी में भी देख लेते हैं, चार्ट के ऊपर किस तरीके से ये पैटर्न्स बनते हैं। I will just show you.
सो, यहां पे मैंने आपको दोनों ही चीजें दिखाई हैं, बड़े ध्यान से देखिएगा। यहां पे आपको एक रेड कलर की कैंडल दिख रही है, दूसरी आपको ग्रीन कलर की कैंडल दिख रही है। तो हमारी पहली रिक्वायरमेंट थी कि पहली कैंडल रेड बननी चाहिए, दूसरी कैंडल हमारी ग्रीन बननी चाहिए। अब जो बॉडी है रेड कैंडल की वो पूरी की पूरी ग्रीन में आ जानी चाहिए। क्या ऐसा हो रहा है? The answer is yes, ऐसा हो रहा है। अगर ऐसा हो रहा है, हमारी दूसरी रिक्वायरमेंट कि वहां पे जब ये पैटर्न बन रहा हो वो चार्ट के बॉटम पे बन रहा हो, हमें बॉटम पे देखना जरूरी है, वो टॉप पे नहीं बनना होना चाहिए। तो अगर वो आपको दिख रहा है नीचे बनता हुआ, चार्ट के बॉटम पे बनता हुआ, तो ये होगा bullish engulfing. इसके बाद क्या होगा? ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा। अब ट्रेंड रिवर्स हो, उसके बाद आपने क्या देखा, यहां पर अगर आप देखेंगे again what do you see, आपको पहले ग्रीन कैंडल दिखती है, दूसरी आपको रेड कैंडल दिखती है। बट जो ग्रीन कैंडल है वो पूरी की पूरी अंदर आ रही है रेड कैंडल की बॉडी में, मतलब रेड कैंडल निगल रही है ग्रीन कैंडल को। इसका मतलब है जो सेलर्स हैं वो हावी हो गए हैं। तो यहां से आपको क्या दिखता है, यहां से आपको दिखता है एक down trend. Again you can make money. मैंने यहाँ पे दिखाया है कि it is not a valid bullish engulfing. ये चीज क्या है इसे समझ लेते हैं। अब यहां पर आप देखिए कि पहले ग्रीन कैंडल बन रही है बड़ी, उसके बाद एक छोटी रेड कैंडल बन रही है। तो क्या ये bullish engulfing होगा? अगर वो चार्ट के आपको बॉटम पे भी दिखता है, the answer is no. हमारी रिक्वायरमेंट है कि पहला रेड होना चाहिए और दूसरा हमारा ग्रीन होना चाहिए, और ग्रीन बड़ा होना चाहिए, रेड छोटा होना चाहिए, उल्टा नहीं चलेगा। तो अगर उल्टा होगा तो वो bullish engulfing नहीं है। bearish engulfing का अगेन आपको दिख रहा है कि ये ग्रीन कैंडल थी, उसके बाद एक रेड कैंडल बन गई, अगेन वो आपके लिए एक bearish engulfing का साइन है। अब ये आपको हो सकता है कंसेप्ट क्लियर हो रहे हो, I hope I am trying my best कि आपको चीजें समझ आ जाएं। नेक्स्ट candlestick पैटर्न की बात करते हैं। आप कहोगे सर ये तो समझ आ रहा है, बट यहाँ पे आपने प्रेग्नेंट लेडी क्यों बनाई हुई है? ऑल राइट, तो मैंने प्रेग्नेंट लेडी क्यों बनाई हुई है, I just tell you. इस कैंडलस्टिक पैटर्न का नाम है, अब कुछ लोग कहेंगे अरे वाह हमारा फेवरेट, सो bullish harami इसका नाम है, bullish harami and bearish harami candlestick pattern. अब ये क्या होते हैं इसे समझते हैं। वेल, हरामी जापानीज में प्रेग्नेंट लेडी को बोलते हैं, ये आपका इंडिया वाला हरामी नहीं है, ये जापानीज वाला हरामी है। सो, ये पैटर्न जापानीज लोगों ने क्यों नाम रखा है इसका मैं आपको दिखाता हूं। अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपको एक मदर और मदर के पेट में जो बच्चा होता है कुछ इस तरीके से दिख रहा होगा, तो उसी के ऊपर इस पैटर्न का नाम रखा है उन्होंने कि it is bullish harami. So ये पहले वाली कैंडल को मदर भी कहते हैं और दूसरी वाली कैंडल को बेबी भी कहते हैं, ठीक है। सेम here कि पहले वाली कैंडल को मदर भी कहते हैं, दूसरी वाली कैंडल को बेबी भी कहते हैं। अच्छा आपको क्या हरामी कौन सा निकलेगा हमें नहीं पता, <laughs> एनीवे सॉरी। सो कंटिन्यू करते हैं यहाँ पे। सो bullish harami पैटर्न आपको क्या बताता है इसे समझते हैं। ऑलराइट, क्योंकि ये बुलिश है तो बुलिश चार्ट के कहां पे बनेगा, टॉप पे बनेगा, बॉटम पे बनेगा? You already know now कि ये बॉटम पे बनेगा। सो हमें बॉटम पे bullish harami पैटर्न बनता हुआ दिखता है। इससे हमें क्या पता लगता है कि ट्रेंड रिवर्स हो सकता है। अब एक चीज यहाँ पे रिक्वायरमेंट देखो, ये engulfing पैटर्न का थोड़ा सा उल्टा लग रहा है।
पहले हमने क्या देखा था कि जो रेड कैंडल थी वो छोटी थी, ग्रीन कैंडल बड़ी थी। अब ये उल्टा हो गया, अब यहाँ पे रेड कैंडल बड़ी है और ग्रीन कैंडल छोटी है। सो, यहां पर आपको क्या दिख रहा है, इसे देखिए कि जो प्राइस था वो यहां पे जा यहां से ओपन हुआ था, सेलर्स ने पूरी कोशिश करी उसे नीचे लेके जाने की, वो क्लोज यहां पे हुआ, उसने लो यहां पे बनाया, हाई यहां पे बनाया। उसके बाद एकदम से अगर आप ध्यान दो यहां पे ग्रीन कैंडल में प्राइस नीचे से ओपन होता है। इसका मतलब क्या है, यहां पे आपको एक गैप अप ओपनिंग दिखी है। Can you see this? Gap up opening हुई है। क्योंकि गैप अप ओपन हुआ है, इसका मतलब है कि यहां से बायर्स स्ट्रांग होने शुरू हो गए हैं। अब क्योंकि सेलर्स पहले स्ट्रांग थे, सेलर्स भी अपना काम कर रहे हैं, बट बायर्स ने फिर भी प्राइस को ऊपर पुश किया है। इसका मतलब क्या है कि अब बायर्स एक्टिव होना शुरू हो गए हैं। It can be a sign of trend reversal. आपको समझ आ रहा है कि अब ट्रेंड रिवर्स हो सकता है। सो, ये आपको bullish harami पैटर्न बताता है। bearish harami पैटर्न आपको क्या बताता है, इसे समझते हैं। bearish harami पैटर्न क्या बताता है कि भैया प्राइस यहां से ओपन हुआ था, यहां पे जाके क्लोज हुआ, ये हाई बनाया, ये लो बनाया, ऑलराइट। उसके बाद एकदम से जब क्लोज हो गया, प्राइस गैप डाउन ओपन होता है और उसके बाद सेलर्स हावी हो जाते हैं, वो प्राइस को ऑल the way down नीचे ले आते हैं। ये उसने एग्जाम्पल के लिए लो बनाया, ये हाई था। सो, अब क्या हुआ, यहां पे सेलर्स कंट्रोल में और यहां पे बायर्स कंट्रोल में। क्योंकि बायर्स कंट्रोल में है तो ये bullish harami पैटर्न हुआ, वहां पे सेलर्स कंट्रोल में है तो ये bearish harami पैटर्न हुआ। और ये कहां पे बनेगा, चार्ट के टॉप पे बनता हुआ देखेगा और वहां से ट्रेंड रिवर्स हो सकता है। I hope आपको चीजें समझ आ रही है। आगे बढ़ते हैं, आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से ये आपको बनता हुआ दिखेगा आपको चार्ट के ऊपर। सो, आपको चार्ट पे कुछ इस तरीके से bullish harami पैटर्न दिखेगा। यहां पर आप देख सकते हो कि एक रेड कैंडल है, उसके सेंटर में उसका बेबी, ये मदर हो गई, ये बेबी हो गया, बेबी आपको दिख रहा है बट वो बॉडी के अंदर ही होना चाहिए, बॉडी के ऊपर नीचे निकल गया तो फिर वो bullish harami पैटर्न निकल आएगा। उसके बाद आपको एक गैप अप ओपनिंग दिखती है, यहाँ पे आपको गैप अप ओपनिंग दिखी, क्लोज होने के बाद क्लोज ऊपर हुआ था बट उसके बाद गैप अप ओपनिंग नीचे हुई। एंड फिर आप वेट कब तक का करोगे, कंफर्मेशन का वेट करोगे। कंफर्मेशन आपको कैसे मिलेगी, कंफर्मेशन मिलेगी अगली कैंडल को देख के। जब आप अगली कैंडल को देखते हो, what you will see here is कि जो प्राइस है वो पहले वाली कैंडल के ये जो हाई था, ये हाई था, इसके ऊपर जाके क्लोज होना चाहिए, तो क्लोज हुआ यहां पे। आपकी एंट्री कहां से होगी, यही क्लोजिंग से होगी। सो, यहां पर जाके इस जगह से जाके आप एंट्री लोगे और आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, जो पहले वाली कैंडल आपको दिख रही है, जो मदर कैंडल दिख रही है आपको, मदर कैंडल के लो का आपका स्टॉप लॉस होगा। And then you have a way to go. Alright, I hope things are being clear to you. Next आगे देखते हैं हम bearish यहाँ पर हरामी पैटर्न को भी देख लेते हैं। सो bearish harami पैटर्न में what you can see, एक ग्रीन कैंडल है, बहुत बड़ी कैंडल आपको दिख रही है, उसके साथ साथ आपको एक छोटी बेबी कैंडल दिख रही है रेड कलर की। तो यहां पर आप क्या देखते हो कि क्लोज तो यहाँ पे हुआ था, बट उसके बाद जो ओपनिंग हुई वो गैप डाउन ओपनिंग हुई एंड सेलर्स प्राइस को नीचे ले आए। एंड then अगर आप कंफर्मेशन का वेट करते हो तो हमें क्या देखना है कि लो के नीचे का क्लोजिंग चाहिए। लो के नीचे का क्लोजिंग आपको अगली कैंडल में मिल गया, क्लोज हो गया नीचे। उसके बाद आपने यहां से एंट्री ली एंड आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, जो आप देख रहे हो यहाँ पे इन दोनों ही कैंडल्स के में देखेंगे आपकी हाई किसने बनाया। यहाँ पे आपने देखा कि बेबी ने हाई बनाया हुआ है, तो ये हमारा स्टॉप लॉस होगा यहाँ पे। एंड उसके बाद आप देख रहे हो कि डाउन ट्रेंड चल रहा है, क्योंकि डाउन ट्रेंड चल रहा है जहां तक चल रहा है you can make money. All right, so यहां पर आपको bearish and bullish harami patterns के बारे में पता लग गया है, you have understood about them. So now let's understand piercing line और dark cloud cover क्या होता है। नाम कितने इंटरेस्टिंग है ना, piercing line, dark cloud cover. Well, बड़ा सोच समझ के नाम रखे हुए हैं। Anyways let's understand the concept first, पहले कंसेप्ट को समझते हैं। अब ये piercing line, अभी आपको लाइन तो दिख रहा है, ये लाइन जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, तो इस लाइन के कंसेप्ट को आप समझ लीजिए। और dark cloud cover जापानीज लोगों ने रखा है, जैसे बादल छा जाते हैं, तो इसका भी कंसेप्ट जो है मैं आपको अभी बताऊंगा। Alright, let's understand this कि पहले आपको यहाँ पर दिख रही है कि एक रेड कैंडल है, ये कोई भी नॉर्मल रेड कैंडल हो सकती है, छोटी बड़ी भी हो सकती है, that's okay. दूसरी कैंडल हमारी जो होगी वो होगी बुलिश कैंडल, ये भी छोटी बड़ी हो सकती है। अब आप यहाँ पे कंसेप्ट को समझिए, कंसेप्ट क्या है। कंसेप्ट ये है कि जो हमारी पहली कैंडल है और दूसरी कैंडल जो आप देख रहे हैं, यहाँ पे प्राइस कहाँ से ओपन हुआ जल्दी से बताओ। प्राइस हमेशा रेड कैंडल में ऊपर से ओपन होता है और क्लोज हमेशा नीचे होता है। ओके, तो यहां पे जाके क्लोज हुआ। उसके बाद आपने क्या देखा, यार प्राइस तो और गिरा। आपने क्या देखा, प्राइस यहां से ओपन हुआ, इसका मतलब है हमारा ट्रेंड तो कंटिन्यू था, जो ट्रेंड चल रहा था वो ट्रेंड कंटिन्यू चल रहा था। आपको ये भी पता है कि जो हमारा बुलिश पैटर्न होता है, अब ये piercing line है, ये बुलिश candlestick पैटर्न है, मतलब यहां से ट्रेंड रिवर्स हो सकता है। तो आपको कैसे पता लगेगा, आप तो देख रहे हो कि भैया प्राइस तो नीचे जाता जा रहा है, तो आपने पहले कैंडल देखी, कैंडल बढ़िया बनी भैया, रेड कैंडल बनी है। उसके बाद आपने देखा कि भैया प्राइस तो और नीचे से ओपन हुआ है, जो कि अच्छा है ट्रेंड के लिए कि ट्रेंड कंटिन्यू है। बट फिर क्या हुआ, बायर स्ट्रांग हो गए। बायर जब स्ट्रांग हो गए वो प्राइस को ऊपर तो लेकर आए, क्लोज यहां पर हुआ, बट कितना, ये इंपॉर्टेंट है। अब ये piercing line में ये इंपॉर्टेंट है कि कितना, जो आप पहले कैंडल देख रहे हो, आपके लिए मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी है, आपको हमेशा आपको चार्ट पे लाइन ड्रॉ करने का मौका तो मिलेगा नहीं, बट आप अपनी आंखों से देख सकते हो कि जो ये बॉडी है इसके बीच में अगर आप एक लाइन ड्रॉ कर रहे हो, एक इमेजिनरी लाइन भी ड्रॉ कर रहे हो, तो जो दूसरी कैंडल है वो फिफ्टी परसेंट के ऊपर जाके क्लोज होनी चाहिए। मतलब पहले वाली बॉडी के फिफ्टी परसेंट से ऊपर अगर निकल गया, इसका मतलब है कि बायर्स ने कंट्रोल बना लिया।
सेलर्स ने पुश किया था, सेलर्स ने प्राइस को नीचे धकेला था, अगली कैंडल में ओपन नीचे से हुआ था, बट ओपन नीचे से होने के बावजूद बायर्स ने कंट्रोल लेकर आए और इतना कंट्रोल लेकर आए कि फिफ्टी परसेंट से ऊपर वो ले गए क्लोजिंग प्राइस को, हाई जो भी था हाई ऊपर था। सो, अगर इस तरीके का कोई पैटर्न बनता है इसे बोलते हैं piercing line. तो अब आपको लाइन का कंसेप्ट I hope clear हो गया होगा। सिमिलरली dark cloud cover में ठीक इसका उल्टा होता है। इसका मतलब क्या है कि प्राइस तो जी यहां से ओपन हुआ था, क्लोज यहां पर हुआ था, उसके बाद क्या देखा गया कि भैया बायर्स कंट्रोल में थे, प्राइस गैप अप ओपन हुआ, ऊपर ओपन हुआ। आपको ये अच्छा है, ट्रेंड ऊपर ही जा रहा था, प्राइस यहां से ओपन हुआ, बट उसके बाद सेलर्स कंट्रोल में आ गए और इतने कंट्रोल में आए कि जो क्लोज हुआ है वो पहले वाली कैंडल के अगर हम मिड में एक इमेजिनरी लाइन रखते हैं तो उस बॉडी के जो आपका फिफ्टी परसेंट दिख रहा है उससे नीचे जाके क्लोज हुआ है। सो, इसे हम dark cloud cover बोलेंगे। देखो पैटर्न्स इतने सारे हैं, इसीलिए मैंने एक वीडियो में सब कुछ कवर नहीं किया, वरना आपके दिमाग के ऊपर से ना dark cloud cover छा जाते और सब कुछ ऊपर से जाता। हम इन्हें ब्रेक करके क्यों सिखा रहे हैं? क्योंकि आप सीखो, इन्हें चार्ट में बनता हुआ देखो, आप पेपर ट्रेड करो या आप एक स्मॉल कैपिटल से ट्रेड करो, बट आपको उसका एक्सपीरियंस मिले। आप बस बहुत सारी चीजें सुन के उन्हें भूल ना जाओ। एंड इसीलिए ये आपको टाइम टू टाइम एपिसोड मिल रहे हैं। आप जो सीख रहे हो, I hope आप एक कॉपी पेन के साथ बैठे हो, चीज़ों को लिख रहे हो और इनकी प्रैक्टिस करने वाले हो। अगर आप इनकी प्रैक्टिस करने वाले हो, you are going to make money. अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, सिर्फ सुन लोगे, क्योंकि मैं आपको ये बता चुका हूँ, सिर्फ ट्रेनिंग लेना और trading करना बहुत फर्क होता है। ट्रेनिंग बहुत सारे लोग ले लेते हैं बट trading नहीं कर पाते, क्योंकि आप ये चीज़ें भूल जाते हो, प्रैक्टिस ही नहीं करते, and then you book losses. आप लॉस बुक ना करो, इसलिए जो चीज़ें सीख रहे हो, मैं इतना टाइम लगा के, ये वीडियोस काफ़ी लेंदी बन रही है जो कि मेरे लिए अच्छा नहीं है, as a YouTuber it is not good, इतनी बड़ी बड़ी वीडियोस बनाना, छोटी वीडियो लोग ज़्यादा देखते हैं, बट फिर भी मैं आपके लिए टाइम लगा रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि कंसेप्ट क्लियर हो। सो, मेरे लिए एक ही चीज़ आपसे मुझे चाहिए कि आप प्रैक्टिस करो। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करने वाले, ये ट्रेनिंग्स बनाना ही वेस्ट है। ऑलराइट, सो आप इनकी प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। ना हो आपको dark cloud cover के बारे में समझ आ गया कि भैया आपको पहले यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल दिखी, फिर एक रेड कैंडल दिखी, और रेड कैंडल में जो आपको दिखा कि पिछली वाली बॉडी से फिफ्टी परसेंट नीचे जाके प्राइस क्लोज हुआ है, उस बॉडी का फिफ्टी परसेंट नीचे जाके क्लोज हुआ। ऑलराइट, सो ये दोनों आपको piercing line और dark cloud cover का बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब इन्हें हम देखते हैं चार्ट पे किस तरीके से देखते हैं और ये कैसे काम करते हैं। So if you will just see the chart here, what you see here is, आप ध्यान से देखो, अब देखो इस तरीके के हमारे पास ना जो कैंडल्स के फॉर्मेशन हैं डेली हो रहे होते हैं, बट हम ध्यान नहीं देते। बट अगर आप ध्यान दो तो चल रहा था यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड। डाउन ट्रेंड में आपने क्या देखा इसके बाद कि यहाँ पे एक रेड कैंडल आपको बनती हुई दिखी, उसके बाद आपको ग्रीन कैंडल बनती हुई दिखी, ट्रेंड कंटिन्यू था।
यहां पे जब प्राइस आप देख रहे हो कि क्लोज हुआ पहले वाली कैंडल का, क्लोजिंग के बाद उसके नीचे जाके ओपन हुआ है, बट फिर बायर्स ने पुश किया प्राइस को ऊपर और पहले वाली कैंडल के फिफ्टी परसेंट से ऊपर जाके क्लोज हुई है ग्रीन कैंडल। डन। ये दो कैंडल्स ने आपको बताया कि ये है piercing line और इसके बाद you see कि प्राइस ऊपर गया। ऑलराइट, ये प्राइस को आपने ऊपर जाते हुए देखा, ये piercing line का कंसेप्ट है। बट आप वॉल्यूम का भी ध्यान रखा कीजिए कि वॉल्यूम अगली कैंडल में ज्यादा होना चाहिए। ऑलराइट, सिमिलरली हम एक और एग्जांपल ले लेते हैं dark cloud cover का। सो, अगर हम dark cloud cover को देखें, अब आप यहां पर देखिए पहले dark cloud cover में कौन सी कैंडल बननी है, ग्रीन कैंडल बननी है। ग्रीन कैंडल के बाद आपको देखिए रेड कैंडल। अब प्राइस ओपन कहां से हुआ था, ग्रीन कैंडल में हमेशा नीचे से होता है, यहां से ओपन हुआ था, उसके बाद क्लोज यहां पे हुआ। अगली कैंडल में प्राइस दोबारा ऊपर था, ओपन प्राइस ऊपर था, बट उसके बाद बायर्स ने नीचे पुश किया। इससे क्या पता लग रहा है, अगर ये आपको दिख रहा है कि भैया अप ट्रेंड में ऐसी चीज बनी है तो ये dark cloud cover है, और dark cloud cover अगर बन रहा है then price नीचे जा सकता है। एंड आप उसके हिसाब से अगर आप ऑप्शन trading कर रहे हो, अगर आप ऑप्शंस बाय करते हो तो आप पुट खरीद सकते हो, आप इंट्राडे कर रहे हो आप शॉर्ट सेल कर सकते हो, आप पैसे कमा सकते हो, राइट। सो इस तरीके से प्राइस नीचे जाने पे भी you can make money. So dark cloud cover again यहाँ पे एक एग्जांपल बन रहा है एंड उसके बाद you see कि प्राइस नीचे गया। ऑलराइट, I hope <laughs> आप बोर नहीं हो रहे और आपको चीज़ें समझ आ रही हैं। चलो आज के लिए हम एक लास्ट candlestick पैटर्न और समझेंगे। सो, हम जब दो candlesticks की बात कर रहे हैं, two candlestick patterns, so now let's talk about twezzer bottom and twezzer top. आपको नाम बड़े इंटरेस्टिंग लग रहे होंगे। वेल, जो ये ट्वीजर नाम है ये जापानीज लोगों ने चिमटी के ऊपर रखा हुआ है। आपने देखा ना चिमटी जिससे चीज़ें पकड़ लेते हैं हम, तो वो जो चिमटी जो चीज़ें पकड़ने के लिए यूज़ होती हैं घर में, इनफैक्ट आपने रोटी देखी होंगी, रोटी जब वो चिमटे से उठाते हैं और उसे रोटी पकाते हैं तो वो भी चिमटे का जो काम करता है। तो ये जो ट्वीज़र है ये भी कुछ उस तरीके से ही है। अब ये क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखो नाम उन्होंने बड़े दिमाग लगा के रखे हैं, बट ये चीज़ें हैं क्या इसे समझना है। अब इस तरीके के अगर आपको कैंडलस्टिक पैटर्न देखते हैं तो ये क्या बोल रहे हैं, इनका सिग्निफिकेंस क्या है। अब आप यहाँ पर देखो, अभी मैं आपको जो कंसेप्ट बता रहा हूँ वो कैंडल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, जो कंसेप्ट बता रहा हूँ वो कैंडल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्वीजर बारह तरीके से बन सकता है, तो अभी मैं सिर्फ एक तरीके का दिखा रहा हूं। तो कंसेप्ट अगर याद रहेगा तो बारह के बारह तरीकों में यूज हो जाएगा। तो चार्ट में आपको दिखेगा कि सर ने तो ऐसी कैंडल दिखाई थी, ऐसी तो नहीं बनी, कुछ और बन गई, तो वो कुछ और क्या है, अभी कंसेप्ट क्लियर है तो समझ आ जाएगा। तो कंसेप्ट यहां पर ये होता है ट्वीजर का कि जो बॉटम है, अगर ये twezzer bottom लिखा है तो बॉटम का मतलब है कि दोनों का जो लो है वो सेम होना चाहिए। मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर बॉटम है तो low of both candles should be same.
और अगर twezzer top है तो high of both candles should be same. दोनों कैंडल्स का जो यहाँ पे हाई आपको दिख रहा है ये सेम है, यहाँ पे आपको दोनों का लो सेम दिख रहा है। इनफैक्ट मैंने जो कैंडल्स बनाई है यहाँ पे आपके लिए, इनका हाई भी सेम लिया है मैंने, बट ये रिक्वायरमेंट नहीं है। मैंने लिया है यहाँ पे भी लो सेम, बट ये रिक्वायरमेंट नहीं है। इसका मतलब है कि ये रिक्वायर्ड नहीं है, मैंने ले लिया आपके लिए एग्जाम्पल के लिए, क्योंकि अगर ऐसा बनता है ट्वीजर तो ये बेस्ट होता है। अगर आपको लो और हाई दोनों का सेम मिल रहा है शेडो के साथ तो ये बेस्ट है। ये दोनों मारूबुजू कैंडल भी हो सकती है कि भैया शेडो बनी ही नहीं, तब भी कोई इशू नहीं है। हमें अगर twezzer bottom बन रहा है तो एक ही रिक्वायरमेंट है, वो एकमात्र रिक्वायरमेंट हमारी क्या है कि लो सेम होना चाहिए। और अगर twezzer top बन रहा है तो एक ही रिक्वायरमेंट है, वो क्या है कि जो हमारा हाई है वो सेम होना चाहिए। डन। अगर ये कंसेप्ट समझ आ गया तो मैंने बोला बारह तरीके से बन सकता है पैटर्न, अब वो भी समझ लेते हैं। अगर twezzer bottom है तो बॉटम याद रखना, बॉटम बॉटम पे बनेगा। जो बॉटम पे बनेगा तो वो कौन सा होगा, बुलिश कैंडलस्टिक होगा या bearish candlestick पैटर्न होगा? बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न होगा। तो bottom will be bullish and top top पे बन रहा है तो वो होगा bearish. I hope concept clear हो रहा है। अब यहां से एक और चीज मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, आपको कैंडल दिखती है कुछ इस तरीके से। मैं अभी रेड और ग्रीन की बात नहीं कर रहा, वो कलर्स भी चेंज हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी रिक्वायरमेंट नहीं कि पहले कौन सा होगा, that is okay. तो यहाँ पे आपको क्या दिखता है कि अब ये इस तरीके से कैंडल बनती है। मैं इसमें कलर भी कर देता हूँ आपके लिए, मेरे को एक मिनट लगेगा। मैंने आपके लिए कलर भी कर दिया जितना आप आपके लिए यहाँ पे कर सकते हैं। Okay, so I have just coloured them. बचपन में पेंट करते थे ना, एम एस ऑफिस के साथ आपको पेंट भी मिलता था विंडोज में। ऑलराइट, सो मेरी ड्राइंग बुरी है थोड़ी सी, forgive me for this, but anyways. तो आपको यहाँ पर क्या दिखता है कि आपको एक तो शेडो बहुत बड़ी दिख रही है, एक शेडो आपको ऊपर की छोटी दिख रही है, ठीक है, नीचे का आपको लो सेम दिख रहा है, और अभी ये बड़ी कैंडल्स नहीं है, यहाँ पे बड़ी कैंडल्स ली थी हमने, ये दोनों छोटी कैंडल्स हैं, ये स्मॉल बेरिश कैंडल है, वो स्मॉल बुलिश कैंडल है। तो क्या ये twezzer bottom होगा अगर ये बॉटम पे बनेगा? The answer is yes होगा। होगा क्योंकि लो सेम है, that's the only requirement. और अगर आपको मान लो इस तरीके की कुछ बड़ी बड़ी कैंडल्स दिख जाती हैं, एग्जाम्पल के तौर पे एक की शेडो इतनी है, एक की शेडो इतनी है, और उसके बाद आपको दिखता है बहुत छोटे छोटे हाई हैं। अब यहाँ पे अगेन आपके लिए पेंट कर देते हैं, जल्दी से पेंट कर देते हैं। Okay, so I painted a bit for you and यहाँ पे भी पेंट कर देते हैं। Okay, painted a bit for you. अब आप मुझे बताइए क्या ये twezzer top होगा? The answer is yes होगा, क्योंकि दोनों का हाई सेम है।
अब इतना समझ आ गया तो अब बारह तरीके के पैटर्न्स बने, आपको सब समझ आएगा कि भैया हमारी एक ही रिक्वायरमेंट है, टॉप पे बन रहा है। जिन कैंडल्स का आपको हाई सेम दिख गया, ये क्या बन रहा है? अगर टॉप पे बन रहा है twezzer top. जिनका आपको लो सेम दिख गया, ये क्या बन रहा है? Tweezer bottom. Concept clear, concept clear हो गए, बहुत काम होगा, आपको फायदा भी बहुत होगा। ऑलराइट, अब आपको किस तरीके से बनते हुए देखेंगे, यहाँ पे अगेन आपके लिए एग्जाम्पल है, कैंडल्स कैसी भी बन सकती हैं, बट आपकी जो मेन रिक्वायरमेंट थी वो ये थी कि भैया चलो समझ आ गया, डाउन ट्रेंड में बना, फर्स्ट रिक्वायरमेंट मीट हो गई। दूसरी रिक्वायरमेंट, लो दोनों के सेम होने चाहिए, लो सेम है, बिल्कुल ठीक है, लो सेम है। तीसरी रिक्वायरमेंट, यहाँ पे मैटर वॉल्यूम उतना ज्यादा नहीं भी करता, बट अगर सेकंड आपको कैंडल के अंदर वॉल्यूम ज्यादा दिखता है, वेल एंड गुड। उसके बाद अगर आपको दोनों का लो सेम दिखा, यहां से ये साइन है ट्रेंड रिवर्सल का, और आपको मार्केट में ट्रेंड बढ़ता हुआ दिखेगा, प्राइस ऊपर जाता हुआ दिखेगा। परफेक्ट, आपको twezzer bottom समझ आ गया। सिमिलरली twezzer top को जल्दी से देख लेते हैं चार्ट के ऊपर। ओके, twezzer top को भी देख लेते हैं चार्ट के ऊपर। twezzer top में आपने देखा हमारी पहले रिक्वायरमेंट क्या थी कि यहां पे आपका जो ट्रेंड है वो अप ट्रेंड होना चाहिए, उसके बाद आपका जो हाई है वो सेम होना चाहिए, हाई दोनों का सेम है, candles doesn't matter, candle change हो सकती है, कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, और उसके बाद क्या होगा, बूम, प्राइस नीचे जाएगा। ये ट्रेंड रिवर्सल का साइन है। ऑलराइट, कंसेप्ट क्लियर हुए। आज आपने कौन कौन से कैंडल्स के बारे में सीखा, जल्दी से रिवाइज करो। ऑलराइट, मैं आपको बता देता हूँ। पहले आपने सीखा tweezer bottom and tweezer top के बारे में, लास्ट में सीखा इनफैक्ट। इससे पहले आपने piercing line और dark cloud cover के बारे में समझा। अगर कुछ भी कंसेप्ट एक बार में क्लियर नहीं हुआ, इस वीडियो को बार बार देख लो, क्लियर हो जाएगा। मैंने पूरी कोशिश करी है कि एक ही वीडियो में आपके डाउट्स छोड़ू ही ना मैं, मैंने क्लियर करने की कोशिश करी है। फिर भी कोई डाउट रहेगा नीचे कमेंट में पूछ लेना, will try to make videos for you. उसके बाद आपने bullish harami bearish harami pattern के बारे में सीखा, I hope it is your favourite now. उसके बाद bullish engulfing bearish engulfing के बारे में सीखा, एंड आपने सबसे पहले सीखा था bullish kicker and bearish kicker के बारे में। So video could be lengthy, but अगर आपके कंसेप्ट क्लियर होते हैं, मुझे बस इस बात से फर्क पड़ता है कि कंसेप्ट क्लियर हो जाए आपके। So we tried our best to make these videos for you. अगर आप इन वीडियोस को शेयर कर देंगे तो बहुत सारे लोगों का फायदा भी हो जाएगा, क्योंकि आ, आपको जो बिल्कुल ईजी लैंग्वेज में चीज़ें सीखनी है वो इन वीडियोस के माध्यम से I hope आपको मिल रही होंगी। तो जो बहुत सारे लोग सीखना चाहते हैं उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, उनके लिए भी फ़ायदा और इनफैक्ट हमारे लिए भी फ़ायदा। हमारे लिए जो हमारा पर्पस है वो पूरा हो जाता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अच्छी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन पहुंचे। इस चैनल को अभी के भी सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों करना है सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अभी एपिसोड थ्री रहता है। एपिसोड थ्री में आप सीखने वाले हैं उन candlestick patterns के बारे में जो तीन या तीन से ज़्यादा कैंडल्स के साथ बनते हैं।
आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लगी तो आप यहाँ पे एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, जिससे हमारा भी थोड़ा सा प्रोत्साहन बढ़ जाएगा। फाइनली अगर आपके पास अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है, आपको share market में इन्वेस्ट करने के लिए, ट्रेड करने के लिए डीमेट अकाउंट चाहिए होता है। अगेन डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में आपके लिए हमने ब्रोकर्स के लिंक्स डाले हुए हैं, जिस मर्जी ब्रोकर पे जाकर अपने डीमेट अकाउंट खुलवा लीजिए, जिससे आप खुद share market में ट्रेड कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। और जो चीज़ें सीख रहे हैं ये सारे चार्ट्स आपको उसके अंदर, आपके डीमेट अकाउंट के अंदर आप जब ट्रेड करने जाएंगे कोई भी स्टॉक के अंदर, आपको सारे चार्ट्स आपके लिए सामने खुल जाएंगे, आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। So I will see you in the next video. Till that time you go self made.